इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि किसे 2020 के प्रतिष्ठित इंजीनियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो आंसर होगा विनोद कुमार यादव को। अभी मैंने आपको बताया था, ये रेलवे बोर्ड के आपके पूर्व चेयरमैन और सीईओ थे और अब तो नए बन गए सुनीत शर्मा। तो विनोद कुमार यादव को अभी इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इन्हें ये पुरस्कार institution of engineering and technology के द्वारा भारतीय रेलवे के आधुनिकीकरण और सुधारों के लिए किए गए उनके उत्कृष्ट योगदान को सम्मानित करने के लिए यह अवार्ड दिया गया। तो इनका नाम याद रखना। बाकी हेमंत कुमार आपको याद होगा, डीआरडीओ ने साइंटिस्ट ऑफ the year का अवार्ड इन्हें दिया था। नीतल नारंग भारतीय सॉफ्ट बॉल फेडरेशन की ये पहली महिला अध्यक्ष बनी थी और पंडित सतीश व्यास 2020 के तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया था इनको। अच्छा, नेशनल इंजीनियरिंग डे कब होता है? 15 सितंबर को होता है। हाँ तो guys, topic wise current affairs की ये आप लोगों की सीरीज चल रही है और ये हमारा सेकंड वाला टॉपिक है अवार्ड्स का। इससे पहले हम बुक्स एंड ऑथर वाला टॉपिक खत्म कर चुके हैं, उसमें दो पार्ट हमारे बने थे और ये आपके अवार्ड्स का पहला वाला पार्ट है जिसमें जनवरी से लेकर मार्च तक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो हमने करंट अफेयर्स में पढ़े थे। इसका अगला वाला जो पार्ट होगा, सेकंड वाला पार्ट, उसमें हम अप्रैल से लेकर जून तक सारे क्वेश्चन को कवर कर लेंगे। देखो, जो मैंने आप लोगों से स्टार्टिंग में बोला था वो मैं आप लोगों को करके दे रहा हूँ। टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की सीरीज आप लोगों ने कहा था तो मैंने स्टार्ट कर दी है। उसके बाद आप लोगों ने कहा इसकी क्विज बना के दे दो, उस पर भी मैं वर्क कर रहा हूँ। आपने कहा पीडीएफ बना के दे दो, उस पर भी मैं वर्क कर रहा हूँ। लेकिन फिर भी आप लोगों का सपोर्ट नहीं मिल रहा है। अगर आप लोग ऐसे न्यूट्रल रहोगे तो मेरी इतनी मेहनत करने का कोई मतलब नहीं है। तो प्लीज सपोर्ट जरूर करना, सिर्फ इसे लाइक करके आपको अपने ग्रुप्स में अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। इतना सा तो आप कम कर ही सकते हो। उम्मीद करूंगा आप अपने वायदे से मुकरोगे नहीं। चलिए हम बढ़ते हैं आगे। फिर है किस स्टील कंपनी ने वाटर मैनेजमेंट में उत्कृष्टता के लिए सी आई आई नेशनल अवार्ड 2020 जीता है? तो आंसर होगा टाटा स्टील ने। तो अभी टाटा स्टील ने वाटर मैनेजमेंट में उत्कृष्टता यानी कि एक्सीलेंस के लिए सी आई आई नेशनल अवार्ड जीता है। अच्छा, टाटा स्टील के चेयरमैन है नटराजन चंद्रशेखरन, सीईओ हैं टीवी नरेंद्रन। अच्छा, अभी सेल से आपको याद होगा इसने golden peacock environment management award 2020 जीता था। Steel authority of India limited इसकी फुल फॉर्म हो गई। फिर है ब्रिटेन के नाइटहुड सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन को। ब्रिटेन के फार्मूला वन ड्राइवर हैं ये लुइस हैमिल्टन, आप जानते ही हो, और मर्सिडीज के ये ड्राइवर हैं। और अभी इन्हीं को ब्रिटेन की क्वीन ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइटहुड से सम्मानित किया है। और मैंने आपको बताया था जब भी किसी व्यक्ति को ये सम्मान मिलता है ना तो उसके नाम के आगे सर लगाया जाता है। और इसी के साथ आपको बता दूं कि लुइस हैमिल्टन ये सम्मान पाने वाले छठे फार्मूला वन ड्राइवर बन गए हैं। फिर है हाल ही में किस भारतीय को Mother Teresa memorial award for social justice 2020 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर प्रदीप कुमार, संजय पांडे और के के शैलजा को। अच्छा देखो, यहाँ से एक प्रश्न मैंने आप लोगों को बताया था
कि पिछले साल एक एग्जाम में ये प्रश्न आया था कि ये मदर टेरेसा मेमोरियल Awards ये कौन सा संगठन देता है, तो याद रखना हारमोनी फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। तो इतना डीप में ये प्रश्न पूछा गया था। और इस बार ये जो अवार्ड दिए गए इसमें तीन भारतीय हैं। वैसे मैं आपको सारे नाम बता देता हूँ, कम से कम तीन ये भारतीयों के नाम तो आप याद रखना। डॉक्टर प्रदीप कुमार मैंने आपको बताया, संजय पांडे ये आईपीएस ऑफिसर है, महाराष्ट्र से हैं। बाकियों के नाम भी देख लो, डॉक्टर एंथोनी जो कि यूएस से हैं, फादर फेबियो इटली से हैं, और क्रिस्टीन फ्रेंकासी और अलेक्जेंडरो ये इटली से हैं, और शेफ हैं विकास खन्ना। और इनका नाम तो आपने वैसे पढ़ा भी होगा, इन्होंने एक बुक लिखी थी अभी, किचन टू ग्रेटिट्यूड। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में रामेश्वरम हिंदी पत्रकारिता पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा रवीश रंजन शुक्ला को। तो रामेश्वरम संस्थान झांसी के द्वारा हर साल की तरह इस साल भी प्रतिष्ठित पत्रकार और समाज सेवी स्वर्गवासी रामेश्वरम दयाल त्रिपाठी जी की पुण्य स्मृति में हिंदी पत्रकारिता के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने के लिए एनडीटीवी इंडिया के पत्रकार रविश रंजन शुक्ला को ये रामेश्वरम हिंदी पत्रकारिता पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया जाएगा। बाकी पंडित सतीश व्यास 2020 के तानसेन सम्मान से इनको सम्मानित किया गया। Vidyut Mohan young champions of the earth के रूप में इनको चुना गया। और पूजा देवी जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस ड्राइवर बनी है। फिर अभी किसे doctor APJ Abdul Kalam scientist पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर अमित केसरवानी को। तो अभी डॉक्टर अमित केसरवानी को कृषि विज्ञान में उनके उल्लेखनीय योगदान और इंटरनेट मीडिया के माध्यम से नए छात्रों को मार्गदर्शन करने के लिए उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बाकी हेमंत कुमार डीआरडीओ ने इन्हें साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया था। पंडित सतीश व्यास 2020 के तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया और Ranjit Singh Disale global teacher prize जीतने वाले पहले भारतीय बने ये, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट रहेगा भैया। फिर है हाल ही में किसे राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया? तो आंसर होगा डॉक्टर शीला केनी को। तो अभी Shri Mata Vaishno Devi college of nursing के प्रिंसिपल हैं ये डॉक्टर शीला केनी और इन्हीं को अभी 2020 के राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो ये नर्सिंग के क्षेत्र में सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है जो कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल की याद में दिया जाता है। इसमें विजेता को पचास हजार रुपये की राशि और एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। देखो फ्लोरेंस नाइटिंगेल की बात करेंगे तो ये एक ब्रिटिश समाज सुधारक थी और आप जानते हो इन्हीं के जन्मदिन को हम इंटरनेशनल नर्सिंग डे के रूप में मनाते हैं। कब? 12 मई को, ये भी आपको याद रखना है। बाकी doctor Amit Kesarwani, doctor APJ Abdul Kalam scientist award 2021 मिला था इनको। हेमंत कुमार अभी डीआरडीओ ने इन्हें साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया था। और Ranjit Singh Disale global teacher prize जीतने वाले पहले भारतीय बने थे ये, तो ये नाम भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको याद रखना।
फिर है वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा के पलानी को। तो तमिलनाडु के रामनाथपुरम निवासी हैं ये के पलानी, जिनको अभी वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। तो आपको याद होगा पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में जो चीन के सैनिकों के साथ हमारी झड़प हुई थी, उस दौरान ये हवलदार के पलानी शहीद हो गए थे। तो इनको अभी 26 जनवरी 2021 को सम्मानित किया जाना है इस पुरस्कार से, मरणोपरांत मिलेगा इनको ये सम्मान। बाकी शुभ्रा शर्मा युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2020 मिला था इनको। डॉक्टर शेला केनी राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 मिला और रंजीत सिंह डिसाले ये ग्लोबल टीचर पीस प्राइज जीतने वाले पहले भारतीय बने। इंपॉर्टेंट नाम रहेगा, याद रखना। फिर बताओ कि किस एम्स ने लगातार तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा एम्स भुवनेश्वर। तो अभी भुवनेश्वर में जो एम्स है उसने लगातार तीसरी बार ये कायाकल्प पुरस्कार जीता है। तो स्वच्छता और स्वास्थ्य को बढ़ावा देने और सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं में स्थायी प्रयासों का निर्माण करने के लिए उसे लगातार तीसरी बार ये कायाकल्प पुरस्कार मिला। एम्स मतलब होता है All India Institute of Medical Science. और अभी एम्स दिल्ली के जो डायरेक्टर हैं, क्या नाम है, रणदीप गुलेरिया, उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम है टिल we win. उन्होंने इस बुक को दो डॉक्टर के साथ मिलकर लिखा था। उन दो डॉक्टर के नाम भी याद रख लो, गगनदीप कांग और चंद्रकांत लहारिया। फिर एक किसे फ्रांस के प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा रोहिणी गोडबोले को। तो अभी मुंबई की फिजिक्स साइंटिस्ट और पद्मश्री सम्मान से सम्मानित रोहिणी गोडबोले को फ्रांस के प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से सम्मानित किया गया है। तो रोहिणी को ये पुरस्कार महिलाओं को विज्ञान के क्षेत्र में आने के लिए प्रोत्साहित करने और फ्रांस और भारत के बीच में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए उन्हें ये सम्मान दिया गया। बाकी एस हरेश मलयालम लेखक हैं, जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2020 जीता था इन्होंने। पॉल जाचेरिया 2020 का एजुत्तचन पुरस्कार जीता, प्रसिद्ध मलयालम लेखक हैं। हरिहरन ये भी मलयालम फिल्म निर्माता ही हैं और केरल सरकार ने इन्हें जेसी डेनियल पुरस्कार से सम्मानित किया था। फिर है नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा रवि गायकवाड़ को। तो नेल्सन मंडेला मानवतावादी पुरस्कार मानवता की सेवा के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले लोगों को दिया जाता है। अच्छा, नेल्सन मंडेला डे कब मनाया जाता है? 18 जुलाई को। बाकी डॉक्टर शीला केनी ये राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2020 से इन्हें सम्मानित किया गया था। रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान मिला था इनको, जिसे कहते हैं ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट। और doctor Amit Kesarwani doctor APJ Abdul Kalam scientist award 2021 इन्होंने जीता था।
फिर है किस मंत्रालय ने लगातार दूसरे साल स्कॉच चैलेंजर अवार्ड जीता? तो आंसर होगा जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने। तो ई गवर्नेंस में बेहतर कार्य के लिए केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने लगातार दूसरे साल स्कॉच चैलेंजर अवार्ड जीता है। इसके मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, जनजातीय मंत्री हैं। इनका निर्वाचन क्षेत्र है खूंटी, झारखंड। वैसे आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष भी हैं ये। फिर है किसे भारत के इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा विक्टोरिया स्टोराउ को। तो इतालवी सिनेमेटोग्राफर हैं ये विक्टोरिया स्टोराउ, जिनको भारत के इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये जो इक्यावनवा international film festival of India है, ये 16 जनवरी को शुरू हुआ और 24 जनवरी तक ये चला। कहाँ पे? गोवा में। और याद रखो इसमें जो फोकस कंट्री था वो था बांग्लादेश। यहाँ से एक और नाम मैं आपको बताऊंगा, इंपॉर्टेंट नाम है, हिंदी और बंगाली सिनेमा के दिग्गज अभिनेता विश्वजीत चटर्जी का नाम international film festival of India में Indian personality of the year के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये नाम भी याद रखो। बाकी जेना वॉल्ड्रेज ये इंग्लैंड की हैं, वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन की अध्यक्ष बनी थी। और एनिका सोरेनस्ट्रीम स्वीडन से हैं, वर्ल्ड गोल्फ फेडरेशन के अध्यक्ष बनी थी। फिर है किसे थल सेनाध्यक्ष प्रशस्ति सम्मान से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा अमरेश कुमार को। तो अभी अमरेश कुमार चौधरी को प्रतिष्ठित थल सेनाध्यक्ष प्रशस्ति सम्मान से सम्मानित किया गया। उन्हें कोविड 19 महामारी और विभिन्न अभियानों के दौरान सशस्त्र बलों में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मानित किया गया है। और ये जो अमरेश कुमार चौधरी हैं, ये वर्तमान में रेल मिल में मुख्य नियंत्रक के रूप में कार्य कर रहे हैं। मिल रेल ये रेल मंत्रालय के यातायात निदेशालय का एक विस्तार है। बाकी रोहिणी गोडबोले हमने पढ़ा, फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान मिला इन्हें, ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट जिसे कहते हैं। शुभ्रा शर्मा युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2020 जीता और हेमंत कुमार डीआरडीओ ने इन्हें scientist of the year award से सम्मानित किया। फिर अभी हाल ही में राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा वीरेंद्र सिंह राठौड़ को। तो राजस्थान के भीलवाड़ा के जिला परिवहन अधिकारी हैं ये वीरेंद्र सिंह राठौड़, जिनको नेशनल रोड सेफ्टी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। और इसी के साथ आपको बता दूं कि सड़क सुरक्षा कानून विषय पर पीएचडी करने वाले ये पहले व्यक्ति भी हैं। उसके अलावा अभी इसी से रिलेट करके आप याद रख सकते हो, हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह और जो परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी, उन्होंने 18 जनवरी 2021 से 17 फरवरी 2021 तक राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा माह का भी उद्घाटन किया था। बाकी रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से इनको सम्मानित किया गया। K Palani war time gallantry award जीता इन्होंने। Ranjit Singh Disale global teacher peace prize जीतने वाले ये पहले भारतीय बने।
फिर अभी किस भारतीय गणितज्ञ को 2021 के माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार का विजेता घोषित किया गया? तो आंसर होगा निखिल श्रीवास्तव। तो युवा भारतीय गणितज्ञ निखिल श्रीवास्तव को गणित का प्रतिष्ठित माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार 2021 का विजेता घोषित किया गया है। उन्हें दो लोगों के साथ ये अवार्ड मिलेगा। तो निखिल श्रीवास्तव ये वर्तमान में कैलिफ़ोर्निया विश्वविद्यालय में गणित के एसोसिएट प्रोफेसर है। तो इनका नाम ध्यान रखना। और गणित के पुरस्कार से एक नाम मैं आपको और याद दिलाना चाहूँगा, डॉक्टर कैरोलिना अरूजो, क्योंकि 2020 का युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार जीता था किसने? ब्राज़ील की गणितज्ञ डॉक्टर कैरोलिना अरूजो ने। बाकी वीरेंद्र सिंह राठौड़ राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। शुभ्रा शर्मा युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2020 जीता और डॉक्टर शीला केनी राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 जीता था। फिर एक किसे business standard banker of the year 2019-20 का खिताब दिया गया? तो आंसर होगा श्याम श्रीनिवासन को। श्याम श्रीनिवासन ये कौन है? फेडरल बैंक के एमडी सीईओ है, जिन्हें 2019-20 के लिए business standard banker of the year का खिताब दिया गया। देखो फेडरल बैंक से याद रख सकते हो आप कि इसका हेडक्वार्टर कोच्चि केरल में है। सीईओ तो यही है, एमडी सीईओ तो श्याम श्रीनिवासन। उसकी टैगलाइन होती है योर परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर. बाकी विनोद कुमार यादव आप जानते हैं, रेलवे बोर्ड के पूर्व चेयरमैन और सीईओ थे और इन्हें अभी 2020 के लिए प्रतिष्ठित इंजीनियर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। पंडित सतीश व्यास तानसेन पुरस्कार से सम्मानित किया गया और रवि गायकवाड़ नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था इनको। फिर एक किसे the Gazprom brilliant पुरस्कार दिया गया? तो आंसर होगा निहाल सरीन को। अच्छा देखो, मैंने आपको बताया था, प्रश्न इस तरह से भी फॉर्म हो सकता है कि ये निहाल सरीन आपको नाम दे दिया जाए और पूछा जाए इनका संबंध किस खेल से है, तो ये एक चेस प्लेयर है और चेस में उनके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए उन्हें ये गाजप्रोम ब्रिलियंट पुरस्कार दिया गया। और किस राज्य से हैं ये? केरल से हैं। फिर अभी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? तो आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को। तो अभी sustainable environment and ecological development society और डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए चुना गया। तो उन्हें आपदा प्रबंधन में उनके उत्कृष्ट कार्यों के लिए चुना गया है। तो पुरस्कार के रूप में संस्था को तो इक्यावन लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाएगा, वो एक सर्टिफिकेट मिलेगा। जबकि व्यक्तिगत श्रेणी में जो ये है डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी, इनको पाँच लाख रुपए का पुरस्कार मिलेगा और एक सर्टिफिकेट मिलेगा। बाकी वीरेंद्र सिंह राठौड़ राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 से इनको सम्मानित किया गया। रोहिणी गोडबोले, फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान मिला था इन्हें, जिसे कहते हैं ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट। और K Palani war time gallantry award जीता इन्होंने।
फिर अभी किस फिल्म ने गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा इनटू द डार्कनेस. अभी आपको याद होगा इक्यावनवा international film festival of India का आयोजन किया गया था, कहाँ पे? गोवा में। तो वहीं पे डेनमार्क की ये फिल्म है इनटू द डार्कनेस, उसे प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया। अच्छा देखो, यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनना। एक तो एक्टर विश्वजीत चटर्जी का नाम याद रखो, इन्हें यहाँ पे पर्सनैलिटी ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया था। इसके अलावा इतालवी सिनेमेटोग्राफर हैं विटोरिया स्टोराओ और उनको यहाँ लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और इसमें फोकस कंट्री रहा था कौन सा? बांग्लादेश। तो ये ध्यान रखना। फिर अभी कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा 119 लोगों को। तो अभी केंद्र सरकार ने 119 लोगों को पद्म पुरस्कारों के लिए चुना है, जिनमें से सात को पद्म विभूषण के लिए, दस को पद्म भूषण के लिए और 102 को पद्मश्री सम्मान के लिए चुना गया है। इन टोटल 119 लोगों में से 29 तो महिलाएं हैं और एक ट्रांसजेंडर शामिल है। अब देखो ये जो 102 लोग हैं पद्मश्री वाले, 102 तो नाम याद नहीं रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नाम है वो आपको याद रखने ही होंगे। बाकी 10 आप एक बार देख लेना और सात तो आपको डेफिनेटली याद करने, वैसे 10 भी आपको याद ही करने हैं, देख लेना मतलब ये नहीं कि नहीं करने, करने, लेकिन ये सात नाम तो आपको डेफिनेटली याद होने चाहिए। अब ये पुरस्कार किन किन को मिले हैं, इनमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट नाम है, इसके लिए एक स्पेशल वीडियो मैंने तैयार कर दिया। तो अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो वो देख लीजिए, वहां पे पर्टिकुलर हमने इसी टॉपिक पे बात की है। तो यहाँ पे उन सभी पॉइंट्स को रिपीट करके आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, टाइम खोटी नहीं करूंगा। तो आप वो वीडियो देख लेना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर अभी किसे मरणोपरांत सर्वोत्तम जीवन रक्षा पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा मोहम्मद मोहसिन को। तो अभी गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या को ही हमारे जो राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने दूसरों का जीवन बचाने के लिए बहादुरी दिखाने वाले 40 लोगों को जीवन रक्षा पदक दिए जाने की स्वीकृति दी है। और इनमें एक नाम मैंने आपको बताया, ये मोहम्मद मोहसिन, क्योंकि इनको मरणोपरांत ये सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक दिया जाएगा। बाकी डॉक्टर राजेंद्र सिंह भंडारी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता, वीरेंद्र सिंह राठौड़ राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 जीता और रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से इनको सम्मानित किया गया। फिर एक गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी ने सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी रिपब्लिक डे 2021 की परेड में प्रदर्शित की गई उत्तर प्रदेश की राम मंदिर की झांकी को सभी झांकियों में पहला पुरस्कार मिला है।
और ये झांकी राम मंदिर पर थी, जिसकी थीम थी अयोध्या, उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत। और त्रिपुरा की झांकी को दूसरा पुरस्कार मिला, जिसकी थीम थी पर्यावरण हितैषी आत्मनिर्भर। और तीसरा पुरस्कार जीता उत्तराखंड की झांकी ने, जिसकी थीम थी केदारनाथ धाम। बाकी देखो एक और पॉइंट याद रखना कि इस साल जो रिपब्लिक डे परेड हुई थी उसमें किस देश के सशस्त्र बलों ने पार्टिसिपेट किया, पढ़ चुके हैं हम ये ऑलरेडी, बांग्लादेश के। और ये अगर प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि इस रिपब्लिक डे परेड में किस राज्य या यूनियन टेरिटरी की पहली बार झांकी दिखाई गई, तो आंसर कर देना लद्दाख। फिर हाल ही में किसे वर्ष 2019-20 के लिए बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा मुज्तबा हुसैन को। तो पंजाबी यूनिवर्सिटी में कार्यरत बांसुरी वादक हैं ये डॉक्टर मुजतबा हुसैन, और इन्हें ही 2019-20 के लिए बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और ये पुरस्कार उन्हें बिहार के कला और सांस्कृतिक मंत्रालय की ओर से दिया गया। इससे पहले भी इन्हें पंजाब यूनिवर्सिटी ने बांसुरी रत्न अवार्ड से सम्मानित किया था। तो इस पॉइंट से क्या-क्या की पॉइंट याद रखने, 2019-20 का बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार किसने जीता? मुजतबा हुसैन ने। ये एक बांसुरी वादक हैं और ये पुरस्कार दिया बिहार ने। बाकी डॉक्टर राजेंद्र सिंह भंडारी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता। वीरेंद्र सिंह राठौड़ राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से इनको सम्मानित किया गया। फिर अगला प्रश्न है 2021 Zayed award for human fraternity पुरस्कार से सम्मानित किया गया किसको? एंटोनियो गुतेरेस और लतीफ़ा इब्रजियातेन को। तो भी संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं एंटोनियो गुतेरेस और फ्रांसीसी मोरक्को के कार्यकर्ता हैं लतीफ़ इब्रजियातेन। इनको 2021 के Zayed award for human fraternity सम्मान से सम्मानित किया गया है। फिर हाल ही में किसने जनवरी 2021 का ICC player of the month award जीता है? तो आंसर होगा ऋषभ पंत। तो भारतीय विकेट कीपर और बल्लेबाज हैं ये ऋषभ पंत, जिनको पहले ICC player of the month award 2021 से सम्मानित किया गया। इनके अलावा साउथ अफ्रीका की हैं शबनीम इस्माइल, इनको जनवरी 2021 के ICC women's player of the month का अवार्ड मिला है। तो पुरुषों में तो ऋषभ पंत को और महिलाओं में शबनीम इस्माइल को, जो कि साउथ अफ्रीका से हैं। ये आईसीसी ने अपना नया अवार्ड शुरू किया है, player of the month award, है ना। तो जनवरी के लिए दोनों अवार्डी का नाम आप याद रखना। आईसीसी का हेडक्वार्टर आपको दुबई में मिलेगा, दुबई यूएई में। ग्रेग बार्कले अभी इसके नए चेयरमैन बने थे, जो कि न्यूजीलैंड से हैं। मनु साहनी तो इसके सीईओ हैं ही सही।
फिर अभी किसने अपने करियर में तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल जीता है? तो आंसर होगा स्टीव स्मिथ ने। तो पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान है ये स्टीव स्मिथ, जिन्होंने साल 2020-21 के लिए ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट अवार्ड्स में अपने करियर का तीसरा एलन बॉर्डर मेडल जीता है। इनके अलावा बेथ मुनी ने ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट पुरस्कारों में किसी भी महिला खिलाड़ी को दिए जाने वाले शीर्ष सम्मान बेलिंडा क्लार्क पुरस्कार को जीता है। ये बेथ मुनी का पहला बेलिंडा क्लार्क पुरस्कार है। इनके अलावा साल 2021 के लिए जो भी ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट पुरस्कार रहे हैं, उनकी सूची में लिस्ट यहाँ पे आपको शो कर रहा हूँ, तो आप उसे देख सकते हो। बाकी अजिंक्य रहाणे जॉनी मुलाक पदक के पहले प्राप्त करता रहे। जो रूट हमने पढ़ा था इंग्लैंड के कप्तान हैं, ये कैप्टन हैं, अभी सोवे टेस्ट में 200 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बने ये। फिर है हाल ही में सनडांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री फिल्म ने ऑडियंस अवार्ड जीता है? तो आंसर होगा राइटिंग विद फायर। तो राइटिंग विद फायर नाम की एक भारतीय डॉक्यूमेंट्री फिल्म ने सनडांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में वर्ल्ड सिनेमा डॉक्यूमेंट्री श्रेणी में ऑडियंस अवार्ड जीता है। ये फिल्म दलित महिलाओं के द्वारा चलाए जा रहे भारत के एकमात्र समाचार पत्र खबर लहरिया के उदय का वर्णन करती है। फिर है हाल ही में किस एयरपोर्ट ने वॉइस ऑफ द कस्टमर का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो अभी बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल वर्ल्ड के वॉइस ऑफ द कस्टमर का पुरस्कार जीता है। तो ये वॉइस ऑफ द कस्टमर पहल उन हवाई अड्डों को मान्यता देती है जिन्होंने 2020 में नोवेल कोरोना वायरस महामारी के दौरान अपने ग्राहकों को प्राथमिकता देना जारी रखा। अभी हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से याद होगा, भारत की पहली संपर्क रहित कार पार्किंग शुरू की थी। और पुदुचेरी हवाई अड्डे से आपको याद होगा, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का ये पहला 100% सोलर एनर्जी से चलने वाला एयरपोर्ट बना। और देश का पहला एक्सक्लूसिव प्राइवेट जेट टर्मिनल शुरू हुआ इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। फिर है हाल ही में कॉरपोरेट उत्कृष्टता के लिए इकोनॉमिक टाइम्स अवार्ड्स में business reformer of the year का अवार्ड किसने जीता? शक्तिकांत दास ने। शक्तिकांत दास कौन है? आरबीआई के गवर्नर है 25वें नंबर के। तो कॉरपोरेट एक्सीलेंस के लिए इस साल के इकोनॉमिक टाइम्स अवार्ड्स में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने business reformer of the year का पुरस्कार जीता है। और इसमें एचडीएफसी बैंक के जो पूर्व मैनेजिंग डायरेक्टर थे आदित्य पुरी, उन्होंने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जीता, जबकि एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है अदार पूनावाला ने। बाकी मुस्तबा हुसैन 2019-20 के लिए बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार जीता था। डॉक्टर राजेंद्र सिंह भंडारी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता और वीरेंद्र सिंह राठौड़ राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया था इनको।
तो हमारा प्रश्न है कि किसने wild life photographer of the year 2021 का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा रॉबर्ट इरविन ने। तो ऑस्ट्रेलियन वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर हैं ये रॉबर्ट इरविन और इन्होंने अभी wild life photographer of the year people's choice award प्रतियोगिता में पहला पुरस्कार जीता है। तो रॉबर्ट इरविन ने बुश फायर नाम की इमेज के लिए ये पुरस्कार जीता है, जो कि 2020 में विनाशकारी ऑस्ट्रेलियाई बुश फायर की तस्वीर है। बाकी देखो, रवि गायकवाड़ की बात करेंगे तो नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार जीता था। बाकी डॉक्टर कैरोलिना अरूजो, ये ब्राजील की गणितज्ञ है। 2020 का युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार जीता और सरगेई गोर्शकोव, ये रशिया से हैं। Wild life photographer of the year 2020 का खिताब जीता था इन्होंने। और ऐश्वर्या श्रीधर का नाम भी याद होगा आपको, इन्हें बिहेवियर इन्वर्टिब्रेट कैटेगरी में 2020 का वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर का अवार्ड मिला था। तो ये नाम भी ध्यान रखेंगे, बढ़ते हैं आगे। फिर है फरवरी 2021 में मनासा वाराणसी को VLCC Femina Miss India World 2020 का ताज पहनाया गया। आपसे पूछा जा रहा है ये किस राज्य से हैं, तो आंसर होगा तेलंगाना से। तो अभी तेलंगाना की मानसा वाराणसी को VLCC Femina Miss India World 2020 का ताज पहनाया गया है। और इनके अलावा हरियाणा की मनिका शिवचंद को VLCC Femina Miss Grand India 2020 घोषित किया गया है। फिर है रॉटरडैम इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2021 में किस फिल्म ने टाइगर पुरस्कार जीता था? तो आंसर होगा कोजंगल। तो तमिल फिल्म है ये कोजंगल और इसने अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल रॉटरडैम 2021 के 50वें संस्करण में टाइगर पुरस्कार जीता था। तो बेस्ट फिल्म के लिए दिया गया ये टाइगर पुरस्कार इस फेस्टिवल का शीर्ष सम्मान है। कोजंगल का मतलब होता है कंकड़। तो ये फिल्म नयन तारा द्वारा निर्मित है और इसके निर्देशक हैं विनोद राज पीएस। और आपको बता दूं, ये अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीतने वाली ये दूसरी भारतीय फिल्म है और पहली तमिल फिल्म है। इससे पहले थी दुर्गा, जिसके निर्देशक थे शशिधरन। और इस टाइगर पुरस्कार में दी जाने वाली इनामी राशि कितनी होती है? चालीस हजार यूरो। आपको याद होगा राइटिंग विद फायर से कुछ भारतीय डॉक्यूमेंट्री फिल्म है ये राइटिंग विद फायर, जिसने सनडांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में ऑडियंस अवार्ड जीता था। और Paatal Lok Filmfare OTT awards में, में पाताल लोक को बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड मिला था। अच्छा बताइए, हाल ही में कितनी महिला वैज्ञानिकों ने सर्ब महिला उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 जीता? तो आंसर होगा चार ने। तो अभी विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के एक विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड ने विज्ञान में महिला और लड़कियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर एक वर्ष 2021 के लिए सर्ब महिला उत्कृष्टता पुरस्कार की घोषणा की है। अब वो चार महिलाओं के नाम क्या हैं जिन्हें ये सर्ब महिला उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो doctor Shobhana Kapoor, doctor Antara Banerjee, doctor Sonu Gandhi और डॉक्टर रितु गुप्ता। सर्ब मतलब मैंने आपको बताया science and engineering research board.
फिर बताइए किसे 2020 के लिए international symposium and education award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर अनुला मौर्य को। तो अभी जगत गुरु रामानंदाचार्य राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय की कुलपति वाइस चांसलर हैं ये डॉक्टर अनुला मौर्य, जिनको वर्ष 2020 के लिए international symposium and education award से सम्मानित किया गया। उन्हें भारतीय संस्कृति और भारतीय भाषाओं के विकास में दिए गए उनके योगदान के लिए ये सम्मान मिला है। बाकी डॉक्टर शेला केनी ये राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 जीता था डॉक्टर अमित केसरवानी। इन्हें doctor APJ Abdul Kalam scientist award 2021 मिला था और डॉक्टर राजेंद्र सिंह भंडारी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार मिला था इनको। फिर बताइए अभी हाल ही में century life time service award 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा थियोडोर बॉस्कन को। तो प्रमुख लेखक, इतिहासकार, प्रकृतिवादी और कार्यकर्ता हैं ये थियोडोर बॉस्कन, जिनको सेंचुरी नेचर फाउंडेशन के century life time service award 2020 से सम्मानित किया गया। और उन्हें ये पुरस्कार उन्हें वन्य जीव संरक्षण में उनके समर्पित कार्यों और तमिल अंग्रेजी में उनके लेखन के लिए दिया गया है। बाकी मुस्तबा हुसैन 2019-20 के लिए बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। डॉक्टर राजेंद्र सिंह भंडारी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार मिला इनको। और रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान जिसे कहते हैं ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से इनको सम्मानित किया गया। हाल ही में Skoch chief minister of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा वाई एस जगन मोहन रेड्डी को। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं ये वाई एस जगन मोहन रेड्डी और इन्हीं को ही Skoch chief minister of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और ये पुरस्कार देश की विभिन्न राज्य सरकारों के द्वारा कार्यान्वित की जा रही परियोजनाओं के परिणामों के एक साल के अध्ययन के आधार पर दिया गया है। तो इनका नाम याद रखना। बाकी नवीन पटनायक की उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। 2020 में इनको एक सम्मान मिला था, आपको याद होगा, पेटा ने, पेटा मतलब people for the ethical treatment of India, उसने हीरो टू एनिमल अवार्ड से इनको सम्मानित किया था। फिर हाल ही में किस राज्य की अनुराधा ने गार्गी पुरस्कार 2021 जीता है? तो आंसर होगा राजस्थान। अच्छा, आपने दुनिया के महान वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंग के बारे में जरूर सुना होगा, जिनके पूरे शरीर का केवल दिमाग ही काम करता था। तो कुछ ऐसी ही कहानी है राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले की अनुराधा बुडानिया की, और अभी इन्हें राजस्थान सरकार के गार्गी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। फिर हाल ही में भारत के पशु कल्याण बोर्ड के द्वारा 2021 के लिए प्राणी मित्र पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो आंसर होगा एस चिन्नी कृष्णा को। तो ब्लू क्रॉस ऑफ इंडिया के सह संस्थापक हैं ये एस चिन्नी कृष्णा, और इनको भारत के पशु कल्याण बोर्ड के द्वारा 2021 के लिए प्रतिष्ठित प्राणी मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
तो अभी केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री गिरिराज सिंह ने नई दिल्ली में चिन्नी कृष्णा को उनकी जीवन भर की सेवा के लिए ये पुरस्कार दिया है। ये पशु कल्याण के लिए देश का सर्वोच्च पुरस्कार है। तो इनका नाम याद रखेंगे एस चिन्नी कृष्णा। बाकी एस हरेश ये मलयालम लेखक हैं और जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2020 जीता था इन्होंने। हेमंत कुमार की बात करेंगे, डीआरडीओ ने इन्हें scientist of the year award से सम्मानित किया। और डॉक्टर शीला केनी राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया था इनको। बढ़ते हैं आगे। हाल ही में किस बैंक ने विश्व एचआरडी कांग्रेस पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। तो twenty ninth global HRD Congress पुरस्कारों में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को मानव संसाधन में सर्वश्रेष्ठ सेवा प्रदाता से सम्मानित किया है और साथ ही में सीखने और विकास में उत्कृष्टता के लिए सर्वश्रेष्ठ संस्थान से भी उसे सम्मानित किया गया है। और कल्याण कुमार जो कि यहाँ के मुख्य महाप्रबंधक हैं, उनको chief human resources officer of the year से सम्मानित किया गया है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, देखो इसकी स्थापना 1919 में हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है। इसके सीईओ राज किरण रॉय हैं। इसकी tagline good people to bank with होती है। और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अगर मैं आपसे पूछूं कितने बैंकों का विलय हुआ, तो एक दो बैंकों का, कॉरपोरेशन बैंक का और आंध्रा बैंक का विलय हुआ था, मर्जर हुआ था, तो ये पॉइंट भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए फरवरी 2021 में आंध्र प्रदेश के किस जिले को प्रधानमंत्री किसान राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया? तो आंसर होगा अनंतपुरम। तो अभी आंध्र प्रदेश के अनंतपुरम जिले को प्रधानमंत्री किसान राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। इसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत लाभार्थियों के 99.6% भौतिक सत्यापन के रूप में चुना गया है। बाकी अमरावती, ये आप जानते हो आंध्र प्रदेश की लेजिस्लेटिव कैपिटल है, विशाखापत्तनम एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है और कुरनूल इसकी जुडिशियल कैपिटल है। फिर हाल ही में बिडेन प्रशासन के द्वारा किसे एंटी करप्शन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा अंजलि भारद्वाज को। तो भारतीय समाज सेवी अंजलि भारद्वाज जो कि पारदर्शिता और जवाबदेही के मुद्दों पर काम करती हैं, तो इनको अभी बिडेन प्रशासन के द्वारा शुरू किए गए international anti corruption champions award के लिए चुने गए 12 करेजियस व्यक्तियों में शामिल किया गया है। क्या नाम है? अंजलि भारद्वाज। डॉक्टर शक्ति गुप्ता जम्मू एम्स के पहले ये निदेशक चुने गए। Ajay Mathur international solar alliance के अगले महानिदेशक चुने गए। हेनरी मोनिज फेसबुक के पहले मुख्य अनुपालन अधिकारी, चीफ कंप्लायंस ऑफिसर इनको चुना गया। बढ़ते हैं आगे।
फिर हाल ही में 2020-21 के लिए टाटा इनोवेशन फेलोशिप के लिए किसे चुना गया है? तो आंसर होगा उत्तम लाहिड़ी को। तो गुजरात में आईआईटी गांधीनगर में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के एसोसिएट प्रोफेसर हैं ये उत्तम लाहिड़ी, जिन्हें 2020-21 के लिए टाटा इनोवेशन फेलोशिप के लिए चुना गया है। क्या नाम है? उत्तम लाहिड़ी। बाकी विजय सांपला अभी हमने पढ़ा था, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष बने। एस एन सुब्रमण्यन, ये भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के नए अध्यक्ष बने और सृष्टि गोस्वामी उत्तराखंड में एक दिन के लिए ये मुख्यमंत्री बनी थी। तो ये नाम भी ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में स्कोच गोल्ड अवार्ड से किस ज़िले को सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश के अयोध्या ज़िले को। तो कोविड 19 के प्रसार को प्रतिबंध करने के लिए किए गए उपायों के लिए अयोध्या के जिला प्रशासन को स्कोच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया। आपको याद दिला दूं, पिछले साल 2020 में मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स को मिला था स्कोच गोल्ड अवार्ड, तो वो भी आप ध्यान रख सकते हैं। बाकी अभी हैदराबाद से आपको याद होगा 2020 tree city of the world के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला एकमात्र भारतीय शहर बना ये। और भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर ये बनेगा पटना में। उसके अलावा गुजरात के भावनगर से आपको याद होगा भारत का सबसे बड़ा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये बना है गुजरात के भावनगर में। और गुजरात के भावनगर से ही याद होगा कि दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल ये स्थापित किया जाएगा यहीं पे। बढ़ते आगे।
फिर किसे CERAWeek global energy and environment leadership award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा नरेंद्र मोदी को। तो इन्हें ऊर्जा और पर्यावरण में स्थिरता के प्रति प्रतिबद्धता के लिए ये सम्मान मिला है। एक्चुअली में अभी विश्व का प्रमुख ऊर्जा सम्मेलन हुआ था एक से पाँच मार्च को, ये वर्चुअली आयोजित किया गया था। ये इसका थर्टी नाइन्थ संस्करण था और पहली बार इसका पूरी तरह से वर्चुअल आयोजन किया गया और यहीं पे इनको ये मिला सम्मान। हेमंत कुमार डीआरडीओ ने इन्हें साइंटिस्ट ऑफ the year का अवार्ड दिया था और Ranjit Singh Disale global teacher peace prize जीतने वाले पहले भारतीय बने ये। ये नाम इंपॉर्टेंट है। फिर किस फिल्म ने सेवेंटी एट्थ यानी कि अठहत्तरवें गोल्डन ग्लोब्स पुरस्कार में बेस्ट पिक्चर ड्रामा का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा नोमाडलैंड। तो अठहत्तरवें गोल्डन ग्लोब्स के विजेताओं की घोषणा भी हाल ही में नोमाडलैंड और बोराट सबसीक्वेंट मूवी फिल्म के साथ की गई है, जिसमें उन्हें कई पुरस्कार मिले हैं। तो ये जो नोमाडलैंड है इसने ड्रामा श्रेणी में पुरस्कार जीता है, जबकि बोराट सबसीक्वेंट मूवी फिल्म ने कॉमेडी या म्यूजिकल डिवीजन के लिए पुरस्कार जीता है। यहाँ पे आपके ड्रामा के लिए पूछा जा रहा है तो इसका आंसर नोमाडलैंड होगा। इसके अलावा ये जो द क्राउन है ये अमेरिकन टीवी सीरीज है द क्राउन, इसने चार पुरस्कारों के साथ सबसे ज़्यादा पुरस्कार जीते और क्लोइजो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड जीता है इन्होंने नोमैडलैंड के लिए। बाकी और भी जो पुरस्कार जीते हैं उनकी लिस्ट में आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके उनको देख सकते हैं, देखना चाहें तो।
अच्छा बताइए किसे champion publisher of the year 2020 का खिताब दिया गया? तो आंसर होगा द हिंदू ग्रुप को। और ये पुरस्कार डिजिटल मीडिया में समाचार प्रकाशकों के द्वारा किए गए उत्कृष्ट कार्यों की पहचान करने के लिए दिया गया है। बाकी नरेंद्र मोदी अभी CERAWeek global energy and environment leadership award जीता था। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है Ranjit Singh Disale, global teacher peace prize जीतने वाले पहले भारतीय जो बने थे ये। फिर बताइए किस बुक के लिए मोहन कृष्ण बोहरा को 2020 का तीसवां बिहारी पुरस्कार दिया जाएगा? तो आंसर होगा तस्लीमा संघर्ष और साहित्य। तो 2020 के लिए तीसवें बिहारी पुरस्कार से मोहन कृष्ण बोहरा को उनकी बुक तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए ये सम्मान दिया जाएगा। ये बुक 2016 में रिलीज हुई थी और इस पुरस्कार में इन्हें ढाई लाख रुपए और एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। बाकी ये जो बुक है because India comes first, इसको लिखा था राम माधव ने। Advantage India the story of Indian tennis नाम की बुक को लिखा निंदिया दत्ता ने और एग्रीकल्चर एक्ट 2020 को लिखा ए के राजन ने। तो इस प्रश्न से इनका नाम याद रखना आप, मोहन कृष्ण बोहरा का और इनकी बुक का भी। फिर है हाल ही में साहित्य अकादमी के मानद फेलो के लिए किसे चुना गया? तो आंसर होगा वेलचेरू नारायण राव। तो ये एक प्रतिष्ठित विद्वान, लेखक, अनुवादक और आलोचक हैं प्रोफेसर वेलचेरू नारायण राव। इन्हें साहित्य में उनके योगदान के लिए चुना गया है। बाकी डॉक्टर अनुमा मौर्य 2020 के लिए international symposium and education award से सम्मानित किया। प्रभा वर्मा कुंचन नाम्बियार पुरस्कार से सम्मानित किया इनको। और रितिका चोपड़ा पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए international press institute India award से इनको सम्मानित किया गया। बताइए आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर रमन गंगा खेड़कर को। तो अभी आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के द्वारा डॉक्टर रमन गंगा खेड़कर को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उन्हें ये पुरस्कार आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के सत्ताईसवें स्थापना दिवस पर दिया गया और उन्हें ये सम्मान कोरोना वायरस के महामारी के दौरान महामारी विज्ञान के क्षेत्र में सराहनीय योगदान देने के लिए दिया गया है। बाकी डॉक्टर शेला केनी राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 जीता। Doctor Amit Kesarwani doctor APJ Abdul Kalam scientist award 2021 जीता और डॉक्टर राजेंद्र सिंह भंडारी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता था। फिर बताइए अभी किसने BBC Indian sports women of the year का अवार्ड जीता है? तो आंसर होगा कोनेरू हम्पी ने। ये शतरंज खिलाड़ी हैं, चेस प्लेयर है। कहाँ से हैं ये? आंध्र प्रदेश से। और अभी ये BBC Indian sports women of the year award के दूसरे संस्करण की विजेता बनी है। इनके अलावा मनु भाकर, इन्हें emerging player of the year का अवार्ड दिया गया। बाकी स्टीव स्मिथ आप जानते ही ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन है और अपने करियर में तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल जीता इन्होंने। अजिंक्य रहाणे जॉनी मुलाग पदक के पहले प्राप्त करता रहे।
बताइए अभी फरवरी महीने का ICC men's player of the month का अवार्ड किसने जीता? आंसर होगा रविचंद्रन अश्विन ने। आपको याद होगा हम लोगों ने पढ़ा था इस बार आईसीसी ने एक नया अवार्ड शुरू किया है, ICC player of the month award, जिसमें अभी फरवरी मंथ के लिए ICC men's player of the month award के लिए आर अश्विन को चुना गया, जबकि इंग्लैंड की टेमी बेमोंट को ICC women's player of the month के रूप में चुना गया। अब ये तो बात हो गई फरवरी मंथ के लिए। जनवरी मंथ के लिए किसे चुना गया था? तो जनवरी मंथ का ICC men's player of the month का अवार्ड मिला था ऋषभ पंत को और महिलाओं में मिला था साउथ अफ्रीका की शबनीम इस्माइल को। बाकी आप जानते ही हो आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जिसका हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है, ग्रेग बार्कले यहाँ के चेयरमैन है जो कि खुद न्यूजीलैंड से हैं, तो ये आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में बैटन ऑफ ऑनर से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा किरण बेदी को। तो अभी तक ये पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर थी, तो उनकी सेवा को मान्यता देते हुए उनका सम्मान करने के लिए बैटन ऑफ ऑनर से इन्हें सम्मानित किया अभी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने। उसके अलावा हम पढ़ चुके हैं, मैंने क्या कहा, ये अभी तक पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर थी, लेकिन अभी फरवरी में इनको हटा दिया गया इनके पद से और पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर का अतिरिक्त प्रभार एडिशनल चार्जेस किसको दे दिया गया? तेलंगाना की राज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन को, तो ये भी याद रखना। बाकी रितिका चोपड़ा पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए international press institute India award 2020 जीता। रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से इनको सम्मानित किया गया। और Ranjit Singh Disale global teacher peace prize जीतने वाले पहले भारतीय बने ये। फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में किस संस्थान ने राजा भूमि बोल विश्व मृदा दिवस 2020 पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा Indian council of agricultural research. तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को राजा भूमि बोल विश्व मृदा दिवस 2020 का पुरस्कार मिला है। तो थाईलैंड में जो भारतीय राजदूत हैं सुचित्रा दुर्रई, उन्होंने अभी 10 मार्च को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की ओर से प्रतिष्ठित राजा भूमि बोल विश्व मृदा दिवस 2020 का खाद्य व कृषि संगठन यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का पुरस्कार प्राप्त किया। बताइए अमेरिकी कांग्रेस के द्वारा किस भारतीय को 2020 के लिए top 20 global women of excellence award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा तमिलिसाई सुंदरराजन। तो अभी तेलंगाना की गवर्नर हैं ये तमिलिसाई सुंदरराजन, जिनको 2020 के लिए top 20 global women of excellence award प्रदान किया गया। और अभी ये पुडुचेरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर का भी एडिशनल चार्जेस मिला था इनको, ये भी याद रखना। बाकी रवि गायकवाड़ नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार जीता था इन्होंने। नरेंद्र मोदी अभी Cera global energy and environment leadership award मिला था। और किरण बेदी पुडुचेरी की पूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं ये, और अभी प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने बैटन ऑफ ऑनर से इनको सम्मानित किया था।
फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे 2021 F I A F award से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा अमिताभ बच्चन को। एफ़ आई ए एफ़ मतलब federation international de archive de film, या फिर आप सिंपल सही से बोल दीजिए international federation of film archives. तो इसके द्वारा एक पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा अमिताभ बच्चन को। तो अमिताभ बच्चन दुनिया के फ़िल्म विरासत को संरक्षण, समर्पण और योगदान के लिए ये एफ़ आई ए एफ़ पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा और इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाले ये पहले भारतीय होंगे। एफ़ आई ए एफ़ का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल, बेल्जियम में। फिर बताइए, हाल ही में किसने Ibrahim prize for achievement in African leadership 2020 prize जीता? तो आंसर होगा महामदो इस्सुफू। और अभी इन्होंने दुनिया के सबसे बड़े लीडरशिप प्राइज, जिसे कहते हैं Ibrahim prize for achievement in African leadership 2020 को जीता है, जिसमें नगद पुरस्कार दिया जाता है कितना? पाँच मिलियन डॉलर। तो सूडानी अरबपति मोहम्मद इब्राहिम की संस्था के द्वारा दुनिया के सबसे गरीब महाद्वीप से सुशासन को बढ़ावा देने के लिए 2006 में शुरू किए गए इस इब्राहिम पुरस्कार के ये छठे विजेता होंगे। और नाइजर की कैपिटल नियामी होती है, currency West African CFA franc है। और इराकली ये जॉर्जिया के नए प्रधानमंत्री बने, मोरियो द्राघी इटली के नए प्रधानमंत्री बने और मार्सेलो रेबेलो डी सोसा पुर्तगाल के अभी नए प्रेसिडेंट बने। फिर बताइए, अभी हिंदी भाषा के साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 को किसने जीता है? तो आंसर होगा अनामिका ने। और इन्हें हिंदी कविता संग्रह, जिसका नाम है टोकरी में दिगंत थेरी गाथा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। ये बुक उन्होंने 2014 में लिखी थी। और इनका नाम आपको इसलिए भी याद होना चाहिए क्योंकि हिंदी में कविता संग्रह के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार पाने वाली ये देश की पहली महिला साहित्यकार हैं। नाम है इनका अनामिका, बिहार से हैं ये। हिंदी का मैंने आपको बता दिया। अंग्रेजी में जीता है अरुंधति सुब्रमण्यम ने उनकी book when God is a traveller के लिए। और बाकी और जितने भी विजेता रहे, यहाँ पे मैं आपको उनकी लिस्ट दे रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके उनको एक बार देख सकते हैं। बाकी रितिका चोपड़ा पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए international press institute India award 2020 जीता था। डॉक्टर राजेंद्र सिंह भंडारी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता और रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से इनको सम्मानित किया गया। फिर बताइए international women of courage award 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा कौशल्या शंकर को। तो international women of courage award ये दूसरों का जीवन बेहतर बनाने के लिए असाधारण साहस, शक्ति और नेतृत्व करने का प्रदर्शन करने वाली महिलाओं को दिया जाता है, जो इस बार दिया गया कौशल्या शंकर को। और रंजीत सिंह डिसाले बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, ग्लोबल टीचर पीस प्राइज जीतने वाले पहले भारतीय जो बने थे। अनामिका हमने पढ़ा, हिंदी भाषा के साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 जीता इन्होंने। और रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट से इनको सम्मानित किया गया।
अच्छा फिर बताइए, अभी सबसे ज़्यादा ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली महिला सिंगर कौन बनी है? तो आंसर होगा बियॉन्से। अभी आपको याद होगा लॉस एंजलिस के कन्वेंशन सेंटर में जो तिरसठवां ग्रैमी अवार्ड आयोजित हुआ था, उसमें बियॉन्से ने इतिहास रच दिया। तो पॉप सिंगर हैं ये बियॉन्से, इन्होंने 28वीं बार ये अवार्ड अपने नाम किया और ऐसा करने वाली ये पहली महिला सिंगर बन गई हैं। इसके अलावा इस बार एल्बम ऑफ the year का अवार्ड मिला टेलर स्विफ्ट को। ये जो ग्रैमी अवार्ड है, इसको संगीत जगत में विश्व का सबसे प्रतिष्ठित सम्मान माना जाता है। पहली बार इसे 1959 में दिया गया था और ये ग्रैमी अवार्ड को ग्रामोफोन अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। अच्छा, क्या आप मुझे बता सकते हो पहले भारतीय कौन है जिन्हें ग्रैमी अवार्ड मिला था? रविशंकर। बताइए, हाल ही में एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार प्राप्त करने वाला पहला भारतीय कौन है? तो आंसर होगा सस्मिता लेनका। सस्मिता लेनका ये एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय बन गई है। जबकि इनोवेशन कैटेगरी में भारतीय वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो ने ये पुरस्कार जीता है। Vikas Singh supreme court bar association के नए अध्यक्ष बने। Sanjay Kapoor all India chess federation के नए प्रेसिडेंट बने और ज्ञानेंद्र निगुंगबा जो कि मणिपुर से हैं, हॉकी इंडिया के नए प्रेसिडेंट बने। फिर बताइए, हाल ही में किसने प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2021 जीता है? तो आंसर होगा एनी लैक्टॉन और जीन फिलिप वासल ने। तो फ्रांसीसी आर्किटेक्ट और शिक्षक हैं ये एनी लैक्टॉन और जीन फिलिप वासल। इनको आर्किटेक्चर के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान कहे जाने वाले प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2021 के विजेता के रूप में चुना गया है। तो इनके द्वारा किए गए विभिन्न सामाजिक आवास परियोजनाओं के लिए उन्हें ये पुरस्कार दिया जा रहा है। अच्छा देखो, यहीं से मैं आपको बता दूं कि 2018 में भारत के आर्किटेक्ट थे बालाकृष्ण तुशी, उन्होंने प्रित्जकर आर्किटेक्चर प्राइज जीता था और वे ये पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय बने थे। अच्छा बताइए, ऑस्कर अवार्ड नॉमिनेशन में जगह पाने वाले विश्व के पहले मुस्लिम एक्टर कौन बन गए? तो आंसर होगा रिज अहमद। रिज अहमद ये पाकिस्तान मूल के ब्रिटिश एक्टर हैं और उन्हें फिल्म साउंड ऑफ मेटल के लिए ऑस्कर Awards में बेस्ट एक्टर कैटेगरी में नॉमिनेशन मिला है और इस तरह से लीड एक्टर की कैटेगरी में ये इतिहास में पहली बार किसी मुस्लिम एक्टर का पहला नॉमिनेशन है। बाकी इलियट पेट टाइम मैगजीन के फ्रंट कवर पर आने वाले पहले ट्रांसजेंडर बने थे। तशनुवा आनंद शिशिर ये बांग्लादेश की पहली ट्रांसजेंडर न्यूज़ एंकर बनी। फिर है हाल ही में किसे सर्व महिला उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर सोनू गांधी को। तो अभी डॉक्टर सोनू गांधी को प्रतिष्ठित सर्व महिला उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सर्व का मतलब होता है science and engineering research board. Doctor Rajendra Singh Bhandari Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता। डॉक्टर शीला केनी राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 जीता और doctor Amit Kesarwani doctor APJ Abdul Kalam scientist award 2021 इन्होंने जीता।
अच्छा बताइए किसे चमेली देवी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा नीतू सिंह को। तो अभी वरिष्ठ संवाददाता नीतू सिंह को चमेली देवी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। उन्हें यह पुरस्कार यौन हिंसा से संबंधित प्रकाशित उनकी खबरों के लिए दिया गया है और ये जो पुरस्कार है द मीडिया फाउंडेशन के द्वारा दिया गया। बाकी Kausalya Shankar international women of courage award 2021 जीता इन्होंने। रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर नेशनल ड्यू मेरिट इन्होंने जीता था। फिर बताइए, वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया जा रहा है? तो आंसर होगा बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को। ये बांग्लादेश के पहले राष्ट्रपति थे। इन्हें बांग्लादेश में राष्ट्रपिता या तो बस मुजीब के रूप में भी जाना जाता है। तो ये गांधी पुरस्कार 1995 के बाद से भारत सरकार के द्वारा स्थापित एक वार्षिक पुरस्कार है, जिसमें एक करोड़ रुपए की राशि और एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। अच्छा, बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान से एक क्वेश्चन मैं आपको और याद दिलाता हूँ। यूनेस्को ने रचनात्मक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में 2021 से शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी शुरू किया है। बाकी देखो, बांग्लादेश के हैं ये शहादत रहमान और अभी इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार जीता था। बाकी किरण बेदी, अभी आपको याद होगा प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने बेटन ऑफ ऑनर से इनको सम्मानित किया था। ये पुडुचेरी की पूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर थी और वर्तमान में पुडुचेरी की गवर्नर कौन है? जो तेलंगाना की गवर्नर है तमिलिसाई सुंदरराजन, उनको एडिशनल चार्ज दिया गया पुडुचेरी का। और नरेंद्र मोदी जी को अभी CERAWeek global energy and environment leadership award मिला था। फिर अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न भी ऐसा ही है कि 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जा रहा है? तो आंसर होगा कबूस बिन सईद अल सईद को। तो ओमान के दिवंगत सुल्तान हैं ये कबूस बिन सईद अल सईद, इनको वर्ष 2019 के गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है। और ये पुरस्कार गांधीवादी तरीकों के माध्यम से सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन के लिए उनके उत्कृष्ट योगदान की मान्यता के लिए दिया जा रहा है। बाकी महामदु इस्सोफू अभी नाइजर के प्रेसिडेंट थे ये, इन्हें अभी दुनिया का सबसे बड़ा leadership prize Ibrahim prize for achievement in African leadership 2020 से सम्मानित किया गया। और Theodore Baskaran century life time service award 2020 से सम्मानित किया गया, जबकि मुस्तबा हुसैन 2019-20 के लिए बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। फिर बताइए, सिक्सटी सेवेंथ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? तो आंसर होगा छिछोरे मूवी को। तो अभी सिक्सटी सेवेंथ नेशनल फिल्म Awards की घोषणा की गई, जिसमें सुशांत सिंह राजपूत की मूवी जो है छिछोरे, उसको सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड मिला है। जबकि कंगना रनौत की फिल्म है मणिकर्णिका और पंगा, उसके लिए उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला। जबकि मनोज बाजपेयी को भोंसले के लिए और धनुष को अनुसरण मूवी के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। और मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड के लिए सिक्किम को चुना गया, तो ये भी ध्यान रखना।
फिर अभी किस बैंक ने great place to work award जीता है? तो आंसर होगा E S A F small finance bank ने। तो E S A F small finance bank को great place to work institute के द्वारा great place to work certification से सम्मानित किया गया। E S A F small finance bank का हेडक्वार्टर मिलेगा त्रिशूर, केरल में। इसके M D C O K Paul Thomas हैं। बताइए अभी किस हिंदी लेखक को 2020 के व्यास सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा प्रोफेसर शरद पगारे को। तो जाने माने हिंदी लेखक हैं प्रोफेसर शरद पगारे। इनको प्रतिष्ठित व्यास सम्मान 2020 से सम्मानित किया जाएगा और उन्हें उनके उपन्यास पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी के लिए व्यास सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। तो 1991 में शुरू किए गए व्यास सम्मान को के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा पिछले 10 वर्षों के दौरान प्रकाशित किसी भारतीय नागरिक के द्वारा लिखित हिंदी में उत्कृष्ट साहित्यिक कार्यों के लिए दिया जाता है। तो यह आप नाम याद रखना प्रोफेसर शरद पगारे का। अनामिका से भी आपको याद आता होगा, ये हिंदी लेखिका है। अभी इन्होंने टोकरी में दिगंत थेरी गाथा के लिए हिंदी भाषा के साहित्यिक अकादमी पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था। बाकी रितिका चोपड़ा पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट अवार्ड 2020 जीता था। रोहिणी गोडबोले फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान ऑर्डर do merit से इनको सम्मानित किया गया था। फिर बताइए किसने द रथबॉन फोलियो पुरस्कार 2021 जीता? तो आंसर होगा कार्मेन मारिया मचाडो ने। तो कार्मेन मारिया मचाडो की in the dream house a memoir ने द रथबॉन्स फोलियो प्राइज 2021 को जीता है। ये कार्मेन एक अमेरिकन लेखक हैं। बाकी बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान 2020 का गांधी शांति पुरस्कार के लिए चुना गया। कबूस बिन सईद अल सईद ओमान के दिवंगत सुल्तान हैं ये, और इन्होंने 2019 का गांधी शांति पुरस्कार जीता। बाकी महामदो इसोफू नाइजर के प्रेसिडेंट थे ये, और अभी इन्हीं को दुनिया के सबसे बड़े leadership prize Ibrahim prize for achievement in African leadership 2020 से सम्मानित किया गया। अच्छा बताइए, मोबाइल फोटोग्राफी अवार्ड 2021 में किस देश की तस्वीर को ओवरऑल विनर चुना गया? तो आंसर होगा म्यांमार। तो साल 2021 के मोबाइल फोटोग्राफी अवार्ड की घोषणा कर दी गई। तो 75 देशों से आई 5700 एंट्रीज में से न्यूजीलैंड की तस्वीर को लैंडस्केप कैटेगरी में सबसे बेस्ट चुना गया, जबकि चीनी फोटोग्राफर हैं डैन लियू और इनके म्यांमार के मछुआरों की फोटो को ओवरऑल विनर चुना गया है। तो दोनों को दो दो लाख रुपए मिलेंगे। और यह अवार्ड का दसवां एडिशन था। तो इस कंपटीशन में मोबाइल से खींची तस्वीरों को ही शामिल किया जाता है। देखो, म्यांमार की कैपिटल नेपिटो है, करेंसी है क्यात।
फिर बताइए, किस भारतीय अभिनेता को फॉर्ब्स की तरफ से लीडरशिप अवार्ड 2021 दिया गया? तो आंसर होगा सोनू सूद को। तो सोनू सूद को उनके द्वारा किए गए कामों के लिए फॉर्ब्स ने उन्हें लीडरशिप अवार्ड 2021 से सम्मानित किया है। फॉर्ब्स ने उन्हें कोविड 19 हीरो बताया है। आपको याद होगा सोनू सूद की ऑटोबायोग्राफी आई थी I am no मसीहा नाम से। अभी इलेक्शन कमीशन ने सोनू सूद को पंजाब का स्टेट आइकॉन भी अपॉइंट किया था और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड दिया था सोनू सूद को। एसर इंडिया के ये ब्रांड एम्बेसडर भी बने थे सोनू सूद। बताइए सिक्सटी सिक्स्थ फिल्म फेयर अवार्ड 2021 की घोषणा भी की गई, इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी रही? तो आंसर होगा थप्पड़। तो सिक्सटी सिक्स्थ फिल्म फेयर Awards के लिए पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है और इसमें बेस्ट फिल्म रही थी थप्पड़। बेस्ट एक्टर है इरफान खान अंग्रेजी मीडियम के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस रही थी तापसी पन्नू थप्पड़ मूवी के लिए और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जीता था इरफान खान ने। अभी हमने देखा था सिक्सटी सेवेंथ नेशनल फिल्म Awards की घोषणा भी की गई थी, उसमें बेस्ट फिल्म रही थी छिछोरे। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मनोज बाजपेयी ने जीता था भोंसले मूवी के लिए और धनुष ने अनुसरण मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस रही थी कंगना रनौत उनकी फिल्म मणिकर्णिका और पंगा के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था उनको, तो वो भी याद रखना।